नमस्कार दोस्तू आपका फिर से बहुत-बहुत श्रागत है आपके अपने चानल आओ बात दिक्रेमें दोस्तू आज हम आपके लिए कुछ खटी, कुछ मिठी, कुछ चटटी बाते लेकर आए हैं और दोस्तू ये बाते हैं बीर के बारे में साधी ब्यहा पार्टी खुसी आगम सब जगह बीर पीना एक आम बात बन गई है आप लेसे भी बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो बीर पीते होंगे आपको हर वक्त ड़र लगता होगा कि आपको कोई बीर पीते देखना ले ताकि आपको परिवार की डाट ना पड़ी तो दोस्तों आज की ये मेरी वीडियो बीर के बारे में है और ये बीर के फाइदे बदाती है और उन फाइदों में सबसे बड़ा फाइदा ये है कि जो एक पुरानी परंपरा चली आ रही है कि माबाप कहते है कि बेटा दूद पीले दूद पीले सहत बन जाएगी तो ताकतवर बन जाएगा पर दोस्तों ये आज की जो वैग्यानिक खोज हुई है ये वैग्यानिक जानकारी है वो ये कहती है कि बीर दूद से जादा हेल्दी है और आप बीर खुसी खुसी पी सकते हैं तो दोस्तो ये क्या ही जानकारी और कैसे इस बीर को पीने से आपको फैदा होगा दूध कैसे आपके लिए unhealthy है आज की इस वीडियो में हम सब कुछ expose करने वाले हैं उनकर सब कुछ बताने वाले है तो दोस्तो अगर आप इस बीर पीते हैं या पीयने की सोच रहे हैं तो इस आप चाहते हैं कि एसी खट्टी मिठी जानकारी आपको निरंतर मिलती रहे तो आप से निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल अपन भी दबा दें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नौटी बेकेशन आपको तुरंत मिलती रहे इस पॉपुलर नोशन याई कि जो एक कहावत चली आ लिए कि दूद ही बहतर है और इसे पीने से आपका स्वास्ति बहतर होता है आपके हटिया मजबूत होती है चेहरे पर रो नकाती है पर पेटा की बात मानें तो बियर जिसमें उस्तन चार से आठ परसेट एलकोल होता है वह दूद से ज्यादा है आखिर पेटा ने ऐसे क्यों कहा तूद बियर से ज्यादा है यह कैसे हो सकता है इस बात में कितनी सच्चा यह इसके बारे में हम आपको आज बताने वाले हैं पूरी बात खोलकर रख देंगे जिससे को कोई आपको बियर पीने से रोग नहीं जबकि दूद पीने से मोटापा बढ़ता है डाइक टीज और कैंसर का रिक्स रहता है लिहाजा जिम्मेदारी से पिएं दूद ना पिएं पेटा ने यह दवा हावर्ड स्कूल आप पब्लिक हैल्थ की रिस्टर्च रिपोर्ट के अधार्पर किया है पेटा किया कोशिस इसलिए भी हो सकती है कि जादा से जादा लोगों को वेगन बना सेके यानि के सुद साका है इसमें कोई सकनी की बियर अलकॉलिक डिंक है जो मार्टे बार्ड जो गेहुजवार या मकई चावल ब्यू को ब्यू करके तयार के जाता है और इसके अंदर 90% पानी होता है और इ इक्टिव्स टिश्यू के ग्रोफ के लिए ज़रूरी माना जाता है जबकि जादा दूद पीने से दिल से जुड़ी बिमारिया मोटा पर डाइपटीज बैसके इंदर फैट होता है ना डाइपटीज कैंसर जैसी बिमारिया होने की बात करी जाती है इसके अलावा दूद पीने से मुहासेब इंपल्स लेक्टोज इंटरलेंस की दिक्कत हो सकती है इन दिक्कत के बाजू दूद सदियों से सबसे हेल्दी ड्रिंक में से एक माना जाता है दूद में ठेरों पोसक तर्तों होते हैं और सभी उमर के लोग इसका सेवन करते हैं उन्हें करना चाहिए दूद का सेवन हेल्दी है या नुकसान रहे यह एक बहस का मुद्दा हो सकता है लोग लंबे लंबे लेक्टरिस पर दे सकते हैं बहुत सारे तथेस में पेस कर सकते हैं सचाई सिर्फ इतनी है कि किसी भी चीज की अती बूरी होती है लिमिट पर रहकर दूद भी है तो यह हाट डिसीज का सबसे बड़ा रिस्क वैक्तर माना जाता है जब कि भीर सरील में good cholesterol को बढ़ावा देता है और bad cholesterol से होने वाले नुकसान बचाता है साही है शरील में blood clot बढ़ने से भी रोपता है हो सकता है कि बेर में कुछ मात्रा में पोजिटिव चीजे हो इसके बाजूद है पेटा का दावा भले ही अच्छे कारणों के लिए हो लेकिन यह कहकर लोगों को बीर पिने के लिए कहना पूरी तरह हालिकारक है नुकसान दायक है किसी भी चीज़ की अथी बुरी होती है चाहिए यह बीर हो या दूद हो तो लिहाद कंट्रॉल में रहकर पीना ही सरीर के लिए फायदा मद उत्तवा तो डोस्तों साइद की वीडियो में इतना ही मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार जय हिंद्ट